Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स को ही कंटिन्यू रखेंगे और आज का हमारा जो टॉपिक है वो Kronig Penney Model के ऊपर रहेगा और ये जो टॉपिक है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में हर बार 16 मार्क्स के अंदर पूछा जाता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा बात करेंगे इससे पहले वाले लेक्चर के ऊपर जहां पे हमने ब्लोच थ्योरम के बारे में पढ़ा था। तो वहां पे हमने देखा था जब कोई इलेक्ट्रॉन किसी भी मेटल या किसी भी लेटिस पॉजिटिव आयन में जब मूव करता है तो उस इलेक्ट्रॉन का पीरियोडिक पोटेंशियल होता है और इलेक्ट्रॉन बार बार उसी पोटेंशियल को रिपीट कभी करता है। ठीक है, अगर मैं इसको सिंपल वर्ड में बोलना चाहूँ तो मैं ये बोल सकता हूँ जब इलेक्ट्रॉन लेटिस पॉजिटिव आयन के पास जाता है तो इलेक्ट्रॉन का पोटेंशियल मैक्सिमम होता है, इनफाइनाइट नहीं होता, मैक्सिमम होता है। ठीक है, जैसे ही वो उस लेटिस पॉजिटिव आयन से दूर जाएगा तो उस इलेक्ट्रॉन का जो पोटेंशियल है वो मिनिमम हो जाएगा। अब जैसे ही उस लेटिस पॉजिटिव आयन से निकल के आगे वाले लेटिस पॉजिटिव आयन के पास जाएगा तो फिर से पोटेंशियल मैक्सिमम, दूर जाते ही मिनिमम मिनिमम। इसलिए हमने बोला था कि जो इलेक्ट्रॉन है वो बार बार इसी पोटेंशियल को रिपीट करेगा। अब ये जो Kronig Penney Model है वो इसी असम्पशन के ऊपर बेस भी है और ये Kronig Penney Model की हेल्प से हम जो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड की जो फॉर्मेशन होती है वो हम इस मॉडल की हेल्प से समझ सकते हैं। और साथ ही इस मॉडल की हेल्प से हम किसी भी पीरियोडिक लेटिस के अंदर इलेक्ट्रॉन का क्वांटम बिहेवियर भी स्टडी कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट से। एग्जाम में किस टाइप से टाइप से लिखना है वो देखते हैं। This model assume that periodic potential existing inside a lattice, मतलब किसी भी लेटिस के अंदर जब कोई इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो उस इलेक्ट्रॉन का पीरियोडिक पोटेंशियल होता है। ठीक है, this model is very useful to understand various important feature of quantum behaviour of electron in periodic lattice. मतलब आ, किसी भी पीरियोडिक लेटिस के अंदर हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का क्वांटम बिहेवियर भी स्टडी कर सकते हैं और इसी मॉडल की हेल्प से हम जो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड की जो फॉर्मेशन होती है वो हम इसी मॉडल की हेल्प से समझते भी हैं। तो हम यहाँ पे जो पोटेंशियल लेके चलेंगे इलेक्ट्रॉन का वो पीरियोडिक पोटेंशियल लेके चलेंगे और उस पीरियोडिक पोटेंशियल लेके ही हम आगे की जो प्रॉब्लम है उसको सोल्व करेंगे। तो हमने यहाँ पे one dimension periodic potential consider कर दिया। तो हमने नेक्स्ट पॉइंट में यही लिख रखा है, so it was consider one dimension periodic potential look like this. अब period one dimension periodic potential जो हम लेके चल रहे हैं वो किस टाइप से दिखेगा उसके ऊपर भी थोड़ा सा बात करते हैं। तो पोटेंशियल दिखेगा अपना कुछ इस टाइप से, ये अपने पास है पीरियोडिक पोटेंशियल। ठीक है, कुछ ऐसे ऐसे पोटेंशियल के साथ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मूव करेगा। अब इसमें हम यहाँ पे एक लाइन भी लेंगे इसके मिडल में कुछ इस टाइप से। ठीक है, ये लाइन भी बताएंगे यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट करके बता रही है। अब यहाँ पे पोटेंशियल क्या क्या होगा, पोटेंशियल की रेंज कैसे होगी उसके ऊपर बात करते हैं। पहले तो हमने यहाँ पे दो अलग अलग रीजन मान लिए। ये फर्स्ट रीजन मान लिया अपने पास, मान लिया ये हमारे पास रीजन फर्स्ट है और ये रीजन सेकंड है। ठीक है, और इसकी जो लिमिट है यहाँ पे हमने बोल दिया जीरो है और यहाँ पे अपने पास ए है और यहाँ पे हमने बोल दिया माइनस बी है। अब बात करते हैं ये जो हमने बीच में ये जो डॉटेड लाइन यहाँ पे ली है ये यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट करती है। तो ये डॉटेड लाइन यहाँ पे जो पार्टिकल है उस पार्टिकल की एनर्जी को रिप्रेजेंट करके बताती है, या पार्टिकल क्या है अपने पास इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को कहीं ना कहीं ये रिप्रेजेंट करके बताती है। अब बात करते हैं पोटेंशियल की।
तो अगर मैं रीजन वन की बात करूँ तो यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो पोटेंशियल अपना जीरो रहेगा। पोटेंशियल किसका फंक्शन है, एक्स का फंक्शन है, क्योंकि हमने यहाँ पे ये जो पोटेंशियल लिया है वो वन डायमेंशन पोटेंशियल लिया है, तो हमने इस तरफ एक्स डायरेक्शन लिख दिया और ऊपर की तरफ क्या है अपना पोटेंशियल है, we of x लिख देते हैं हम यहाँ पे। तो फर्स्ट रीजन में अपना जो पोटेंशियल है वो कितना है, जीरो है, और जो सेकंड रीजन है यहाँ पे पोटेंशियल हमने कितना मान लिया, we note potential मान लिया। अब अगर मैं इस पोटेंशियल को एक मैथमेटिकल फॉर्म में लिखना चाहूँ तो कैसे लिख सकता हूँ? अपने पास ये जो पोटेंशियल है वो पोटेंशियल जीरो कब होगा, पोटेंशियल जीरो होगा इस जीरो से लेके इस ए रीजन के बीच में पोटेंशियल अपने पास जीरो रहेगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे जो पोटेंशियल है ए। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये जीरो और ए के बीच में अगर पोटेंशियल है तो कितना होगा, जीरो होगा। अब पोटेंशियल की वैल्यू we note कब होगी, we note यहाँ पे हमने पोटेंशियल कितना लिया सेकंड रीजन में we note, तो we note potential कब होगा, we note potential होगा माइनस बी से जीरो तक पोटेंशियल we note रहेगा। तो हमने यहाँ पे लिखा माइनस बी और एक्स और ये जीरो, ठीक है, ये पोटेंशियल की रेंज रहने वाली है। तो ये हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये जीरो पोटेंशियल किसके लिए है, फर्स्ट रीजन के लिए, फर्स्ट रीजन के लिए। और ये जो सेकंड है, ये सेकंड है, ये सेकंड रीजन के लिए। और इससे पहले वाले लेक्चर में हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया था, जब इलेक्ट्रॉन किसी पीरियोडिक लेटिस में मूव करता है या लेटिस में मूव करता है तो उस इलेक्ट्रॉन का पीरियोडिक पोटेंशियल होता है। जैसे ही वो लेटिस पॉजिटिव आयन के पास जाता है तो पोटेंशियल लार्ज होगा, मतलब बहुत ज़्यादा पोटेंशियल होगा। जैसे ही उससे अवे जाता है, दूर जाता है, तो उसका पोटेंशियल मिनिमम होगा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे आगे, ये जो फर्स्ट रीजन है इसके लिए एक श्रोडिंगर वेव इक्वेशन लेके चलेंगे, ठीक है, time independent Schrodinger wave equation लेके चलेंगे। और सेकंड रीजन है उसके लिए भी हम एक time independent Schrodinger wave equation लेंगे और फिर उसको पोटेंशियल पुट करके उसको सोल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और ये सब करेंगे हम अगले सेक्शन के अंदर। तो हमने यहाँ पे लिखा था wave function are obtained by time independent Schrodinger wave equation for the two region. अब दो रीजन के लिए श्रोडिंगर वेव इक्वेशन क्या होगी ये भी लिख ले, लिख लेते हैं हम। तो ये आ जाएगी d square psi. First region के लिए जो वेव फंक्शन है, हमने एक बार पोटेंशियल यहाँ पे फिर से बना लेते हैं। पोटेंशियल क्या था अपने पास, कुछ इस टाइप का पोटेंशियल था, ठीक है, हाँ, कुछ ऐसे पोटेंशियल था, ठीक है। इसको हमने बोला था रीजन फर्स्ट और ये था अपने पास रीजन सेकंड। रीजन फर्स्ट के लिए जो वेव फंक्शन है वो हमने मान लिया साई वन, रीजन सेकंड के लिए जो वेव फंक्शन उसको मान लिया हमने साई टू, ठीक है। तो फर्स्ट रीजन के लिए अगर मैं लिखूंगा तो curly square psi, psi first by curly x square plus two m by h cut square और E minus V, V is the function of x और साई इक्वल टू जीरो, ठीक है। इसको बोल दिया इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब ये तो है फर्स्ट रीजन के लिए, अगर सेकंड रीजन के लिए लिखूं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा करली स्क्वायर, करली ले लिया डी ले ले, तो हमने यहाँ पे करली ले लिया, करली स्क्वायर साई सेकंड और curly x square plus two m by h cut square E minus V और v is the function of x और साई इक्वल टू जीरो, ये सेकंड रीजन के लिए, ठीक है। तो हम पहले जो फर्स्ट रीजन के लिए है उसको सोल्व कर लेते हैं। तो फर्स्ट रीजन के लिए जो पोटेंशियल है वो कितना था अपने पास, जीरो पोटेंशियल था। तो इक्वेशन नंबर वन में जीरो पोटेंशियल पुट कर दें तो क्या आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा Curly square psi by curly x square plus two m E by h cut square और साई इक्वल टू ज़ीरो। यहाँ पे जो पोटेंशियल है, पोटेंशियल की वैल्यू हमने जीरो पुट कर दी और ज़्यादा कुछ भी नहीं किया, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये वाली जो पूरी की पूरी टर्म है, इस टर्म को हम कोई ना कोई कांस्टेंट पुट कर देते हैं। इसको बोल दिया हमने अल्फा, तो ये आ जाएगा curly square psi by curly x square plus alpha square psi equal to zero. और यहाँ पे अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी अपने पास, अल्फा की वैल्यू आ जाएगी root two m E by h cut square, ठीक है। स्क्वायर करूंगा, अल्फा का स्क्वायर करूंगा तो रूट कैंसिल हो जाएगा, यही वैल्यू आ जाएगी अपने पास। तो इसको हमने बोल दिया यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। अब इसको अगर मैं सोल्व करूं, सेकंड इक्वेशन को सोल्व करूं, पोटेंशियल कितना था अपने पास, सेकंड रीजन में पोटेंशियल था we note, और ये पोटेंशियल बीच में क्या था अपने पास, बीच में था पार्टिकल की एनर्जी, पार्टिकल की एनर्जी से ऊपर है पोटेंशियल, मतलब पोटेंशियल ज़्यादा है पार्टिकल की एनर्जी से। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये आ जाएगा इक्वेशन नंबर सेकंड में जब पोटेंशियल की वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा curly square psi by curly x square, curly second, हाँ साई सेकंड लिखेंगे, plus two m h cut square E minus, ठीक है, we note और साई इक्वल टू ज़ीरो। अब यहाँ पे जो we note है वो बड़ा है, ठीक है, ई से, तो हम क्या करेंगे, we note को पहले लिखेंगे और ई को बाद में लिखेंगे, माइनस का साइन हम बाहर निकाल लेंगे, तो ये आ जाएगा curly square psi by curly x square, psi second लिखेंगे प्लस सॉरी माइनस, ये माइनस बाहर निकाल लेंगे तो ये माइनस आएगा, ये आएगा two m by h cut square और V naught minus E psi equal to zero. ये आ गया अपने पास इक्वेशन नंबर, आ, एक सेकेंड इसको और सोल्व कर लेते हैं थोड़ा सा। तो ये आ जाएगा अपने पास curly square psi second by curly x square minus, ये जो कंप्लीट जो टर्म है इसको हम कोई कांस्टेंट पुट कर देते हैं, ये कांस्टेंट हमने यहाँ पे पुट कर दिया बीटा, ठीक है। तो ये आ जाएगा बीटा स्क्वायर और ये साई इक्वल टू जीरो। हम यहाँ पे बीटा की वैल्यू भी डिनोट करके बता सकते हैं, बीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, बीटा की वैल्यू आ जाएगी अपने पास beta equal to two m by h cut square V naught minus E, ठीक है, ये वैल्यू आ जाएगी। अब स्क्वायर को, हाँ, सॉरी बीटा की वैल्यू है तो अंडर the root आएगी, ठीक है। इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर फोर। अब नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन नंबर थ्री है और इक्वेशन नंबर फोर है, इनके लिए एक हाँ, सॉल्यूशन एज्यूम करेंगे। सॉल्यूशन एज्यूम करके हम इनको सोल्व करेंगे और ये सब करेंगे हम अगले सेक्शन के अंदर। तो लास्ट लेक्चर में अपने पास ये दो इक्वेशन आए थे, इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर फोर। अब यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो क्या है, पीरियोडिक है, और पीरियोडिक पोटेंशियल किसके अकॉर्डिंग होता है, ब्लोच थ्योरम के अकॉर्डिंग होता है। तो हम यहाँ पे जो पोटेंशियल या जो वेव फंक्शन लेके चलेंगे वो भी कैसा होना चाहिए, पीरियोडिक होना चाहिए। तो वेव फंक्शन हम यहाँ पे अज्यूम कर लेंगे। वेव फंक्शन क्या जाएगा, जो हमने ब्लोच थ्योरम में लिया था वही वेव फंक्शन यहाँ पे लेंगे, साई इक्वल टू और यू के, और u is the function of x, क्योंकि वन डायमेंशन की प्रॉब्लम सोल्व करें, ई की पावर आइटा के एक्स। ये हमने साई का एक सॉल्यूशन एज्यूम कर लिया, ठीक है। अब अगर इसको मैं साई वन के लिए लिखूंगा तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा psi one यू के एक्स, और यहाँ पे यू के की जगह भी हम वन लिख लेते हैं, ठीक है। ये आ जाएगा अपने पास वन, ये वन और ई की पावर आइटा के एक्स, ठीक है। ये साई का सॉल्यूशन, हाँ साई वन का सॉल्यूशन एज्यूम कर लिया। अगर मैं साई सेकंड का मानूं तो क्या आ जाएगा, यू की जगह सेकंड आ जाएगा। अब इस सॉल्यूशन का यूज करके हम आगे ये जो इक्वेशन नंबर थ्री है इसको सोल्व करेंगे। अब इक्वेशन नंबर थ्री में अपने पास क्या है, ये जो साई की जो वैल्यू हमने निकाली है इसका डबल डेरिवेटिव है, तो हम इसका डेरिवेटिव कर देते हैं एक्स के रिस्पेक्ट में, ये आ जाएगा करली साई वन। हम कोशिश कर रहे हैं कौन सी वैल्यू निकालने की, ये वाली वैल्यू निकालने की, ठीक है। तो ये आ जाएगा curly psi by curly x equal to, अब इसका डेरिवेटिव करेंगे तो you into we लगा देते हैं, फर्स्ट फंक्शन का derivative second as it is रखते हैं, ये आ जाएगा you one x, और इसका डेरिवेटिव करेंगे तो इसको हमने प्राइम से यहाँ पे नोट कर दिया, ये second function as it is e की power iota k x plus first function को एज it is रखते हैं और ये आ जाएगा, इसका ई की पावर आइटा के एक्स का करूँगा तो क्या आ जाएगा, आइटा के एक्स आ जाएगा, और ई की पावर आइटा के एक्स अपने पास यहाँ पे एज it is रहेगा। ये हमने फर्स्ट डेरिवेटिव निकाल लिया साई का एक्स के रिस्पेक्ट में। अब हमने यहाँ पे डायरेक्ट जो सेकंड डिफरेंशियल, हाँ सेकंड, अब इसका हम सेकंड डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमने यहाँ पे सेकंड डिफरेंशिएशन किया, कैसे किया, आ, ये फर्स्ट फंक्शन और ये सेकंड फंक्शन, फर्स्ट का डेरिवेटिव सिंगल डेरिवेटिव तो था ही, यहाँ पे सेकंड किया तो यहाँ पे डबल प्राइम आ जाएगा, और सेकंड फंक्शन हम यहाँ पे एज it is रखा। अब फर्स्ट फंक्शन को एज it is रखा, इसका डेरिवेटिव किया तो इसका डेरिवेटिव करेंगे तो आइटा के एक्स यहाँ पे आ जाएगा और ई की power iota k x as it is रहेगा। सिमिलर हम यहाँ पे करेंगे, ये फर्स्ट फंक्शन ये सेकंड फंक्शन, तो सबसे पहले फर्स्ट फंक्शन का करते हैं तो यू की power sorry u u one का करेंगे तो क्या आ जाएगा, you one का आ जाएगा, यहाँ पे एक्स भी आएगा साथ में, ठीक है, तो you one prime आ जाएगा और आइटा के एक्स हमने यहाँ पे रखा एज it is रखा, और जो ई की पावर आइटा के एक्स है वो यहाँ पे सेम। अब इसका तो कर लिया, अब सेकंड का करेंगे और फर्स्ट वाला एज it is, तो यहाँ पे you one हमने ऐसे का ऐसे लिखा। अब इसका जब मैं डेरिवेटिव करूँगा तो आइटा के एक्स आगे आएगा और एक आइटा के एक्स पहले से है तो आइटा स्क्वायर क्या हो जाएगा, iota into iota iota square, और आइटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है माइनस, तो हमने यहाँ पे माइनस ले लिया, ठीक है, और ई की पावर आइटा के एक्स यहाँ पे एज it is. अब इसको यहाँ पे थोड़ा सा रीअरेंज करके लिख लिया। रीअरेंज क्या किया, ये वाली जो टर्म है और ये वाली जो टर्म है ये दोनों टर्म सेम है तो दोनों को ट्वाइस करके लिख दिया हमने यहाँ पे। ये अपने पास आ गया सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल, हाँ सेकंड, हाँ साई का जो सेकंड ऑर्डर डिफरेंशिएशन है वो हमने यहाँ पे कर लिया। अब ये जो इक्वेशन है इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर फाइव। अब, अब अपना सेकंड टास्क ये है जो इक्वेशन नंबर फाइव है इसको कहाँ पे पुट करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री के अंदर यहाँ पे पुट करेंगे। एक तो ये वैल्यू पुट करेंगे और दूसरा साई की वैल्यू हमने यहाँ पे जो एज्यूम की थी, जो वेव फंक्शन लेके चले थे, इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर ए, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर ए और फाइव ये वाली हम कहाँ पे पुट करेंगे, इक्वेशन थ्री में पुट करेंगे। इक्वेशन थ्री क्या है अपने पास, curly square psi first by curly x square plus alpha square psi equal to zero, ठीक है। तो ये है इक्वेशन नंबर थ्री और साई की वैल्यू पुट करते हैं और ये वैल्यू पुट करते हैं और ये सब देखते हैं हम अगले सेक्शन में।
तो ये हमने यहाँ पे ये जो वैल्यू है वो वैल्यू पुट करके यहाँ पे लिख दिया। ये वाली जो टर्म है ये किसकी वैल्यू है, ये curly square psi by curly x square की वैल्यू यहाँ पे है, प्लस अल्फा स्क्वायर यहाँ पे एज it is Sai की वैल्यू और यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है। अब इस प्रो, आ, ये जो इक्वेशन है इसको आगे और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, ई की पावर आइटा के एक्स यहाँ पे भी है, ई की पावर आइटा के एक्स, ई की पावर आइटा के एक्स, ई की पावर आइटा के एक्स बाहर निकाल लेते हैं। और इक्वल में क्या है इसके, इन इसके इक्वल में है अपने पास जीरो। अब या तो ई की पावर आइटा के एक्स जीरो होगा या फिर बाकी की टर्म जीरो होगी। ई की पावर आइटा के एक्स जीरो हो नहीं सकता क्योंकि जो अपना वेव फंक्शन हम जो लेके चले थे वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो ई की पावर आइटा तो हम ई की पावर आइटा के एक्स ये नॉट इक्वल टू जीरो और बाकी की जो टर्म बच जाएगी उसको जीरो के इक्वल लेके चलते हैं। तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, ये बच जाएगा यहाँ पे आ, you one double prime. अब यहाँ पे जो हम बार बार एक्स लिख रहे थे उसको लिखना थोड़ा सा इरिटेटिंग है, तो you one से आप समझ जाना। तो यहाँ से you one plus यहाँ से बचेगा two iota k u one prime, ठीक है, और माइनस का साइन क्या बच गया यहाँ से, ये आ जाएगा के स्क्वायर you one ई की पावर आइटा बाहर, और ये आ जाएगा alpha square u one equal to zero. अब नेक्स्ट में क्या करते हैं, ये जो you one हमने यहाँ पे लिख रखा है, अगर इसको मैं प्रॉपर वे से लिखूँ तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, करली करली स्क्वायर और ये u one by curly x square, ठीक है, सेकंड डेरिवेटिव करके लिख दिया हमने, बाकी कुछ नहीं किया। प्लस टू आइटा और के ऐसे के ऐसे, इसको फर्स्ट डेरिवेटिव की फॉर्म में लिख देते हैं, curly u by curly x, ठीक है, you one है माइनस, और यहाँ से देखो you one यहाँ पे भी है और you one यहाँ पे भी है, तो you one यहाँ से कॉमन निकाल लेते हैं। कॉमन निकालने के बाद यहाँ से क्या बचेगा, ये आ जाएगा, पहले प्लस लिखते हैं, आ, यहाँ पे बचेगा अल्फा स्क्वायर, यहाँ से माइनस के स्क्वायर और you one हमने बाहर निकाल लिया इक्वल टू जीरो। अब हम अगले सेक्शन में क्या करने वाले हैं, ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन हम आगे लिखेंगे और फिर आगे देखेंगे आगे क्या करना है। अब ये जो इक्वेशन आई है इस इक्वेशन को हमने यहाँ पे नाम दे दिया इक्वेशन नंबर सिक्स, ठीक है, और इक्वेशन नंबर सिक्स जो इक्वेशन थ्री थी उस थ्री का सॉल्यूशन है। सिमिलर अगर मैं इक्वेशन फोर का सॉल्यूशन यहाँ पे लिखना चाहूँ इसी को देख के, सब वैसे ही होगा जैसे ये किया था, ठीक है। तो अगर मैं इसी को देख के लिखना चाहूँ तो जहाँ पे you one है वहाँ पे क्या हो जाएगा, you to हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सिमिलर, सिमिलर ये आ जाएगा डी स्क्वायर और ये आएगा u two d x square plus two iota k d u one by d x plus, अब यहाँ पे प्लस नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा माइनस, और वहाँ पे क्या था अपने पास beta square plus k square और बाहर आ जाएगा अपने पास you to, ठीक है, इक्वल टू जीरो। इसको बोल दिया हमने इक्वेशन नंबर सेवन। अब अपने पास ये जो इक्वेशन सिक्स और इक्वेशन सेवन आई है, हम यहाँ पे फिर से इनका एक सॉल्यूशन एज्यूम करेंगे, जो जनरल सॉल्यूशन होगा इनका वो हम यूज करेंगे। और जनरल सॉल्यूशन किसका लेंगे हम, ये जो u है इस u का एक सॉल्यूशन मान के चलेंगे। तो u का सॉल्यूशन क्या मान लिया हमने, फिर से एज्यूम किया, ये जो u का सॉल्यूशन है ये क्या आ जाएगा, a e की पावर आइटा अल्फा माइनस के और x, ठीक है, प्लस ये x है यहाँ पे b ई की पावर, सॉरी, ई की power minus iota alpha minus k x, ठीक है। ये तो हमने यहाँ पे you one का सॉल्यूशन मान लिया। सिमिलर अगर मैं you to का सॉल्यूशन मानूँ तो क्या आएगा, you two equal to, ये याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है और इस टाइप की जो इक्वेशन का सॉल्यूशन होता है वो हम यहाँ पे ये सॉल्यूशन लेके चलते हैं, ठीक है। और इसका सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, इसके जो कांस्टेंट है वो हम अलग मान लेते हैं, यहाँ पे सी ई की पावर अल्फा और यहाँ पे बीटा माइनस आइटा के और साथ में आ जाएगा अपने पास ये एक्स प्लस यहाँ पे कांस्टेंट दूसरा लेके चलते हैं डी ई की पावर माइनस बीटा और माइनस आइटा के और साथ में हमने यहाँ पे लिया है एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो आइटा लिया है ये आइटा यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। आ, तो इसको हमने बोल दिया आ, ये इक्वेशन नंबर एट और ये इक्वेशन नंबर नाइन। और फिर से क्या करेंगे हम, फिर से हाँ यहाँ पे एक्चुअली हम बाउंड्री कंडीशन का यूज़ करने वाले हैं और उसके लिए उस वो यूज़ करने से पहले मैं बता देता हूँ हम क्या करेंगे। हम यहाँ पे जो u1 है इस u1 का फर्स्ट डेरिवेटिव करेंगे, फिर सेकंड डेरिवेटिव करेंगे और फिर वो वैल्यू कहाँ पे पुट करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे और फिर उसको सोल्व करेंगे, एक लंबा चौड़ा मैथमेटिकल आएगा। सिमिलर ये इस u2 का हम फर्स्ट डेरिवेटिव करेंगे, सेकंड डेरिवेटिव करेंगे, इक्वेशन नंबर सेवन में पुट करेंगे, पुट करने के बाद फिर से सोल्व करेंगे और एक लंबा चौड़ा डेरिवेटिव आएगा। ये सब करने से पहले हम यहाँ पे ये जो अपने पास क्वांटम बाउंड्री कंडीशन होती है उन क्वांटम बाउंड्री कंडीशन का यूज करते हैं। और बाउंड्री कंडीशन पे चलने से पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं अपने पास ये जो ए बी सी डी की डी और ये सब क्या है अपने पास कांस्टेंट है, ठीक है। अब बाउंड्री कंडीशन क्या क्या होंगी उसके ऊपर भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो बाउंड्री कंडीशन पे बात करने से पहले अपने पास एक पोटेंशियल होना चाहिए। जैसा हमने पोटेंशियल लिया था, पोटेंशियल कुछ ऐसा था अपने पास, ठीक है। यहाँ पे जीरो था, यहाँ पे ए था और यहाँ पे माइनस बी था। तो यहाँ पे बाउंड्री कंडीशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर मैं जीरो के ऊपर देखूँ, ये वाली जो जीरो है इस जीरो पे मैं अगर दोनों फंक्शन को देखूँ तो इस जीरो के ऊपर आके इस तरफ का जो फंक्शन है वेव फंक्शन है और इस तरफ का जो वेव फंक्शन है वो इस जीरो पे आके क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो हम और पहली तो ये बाउंड्री कंडीशन और दूसरा ये कि अपने पास जो वेव फंक्शन है वो वेव फंक्शन कैसा होता है, पीरियोडिक होता है। मतलब आ, हमने बोला था कि ये अपने पास पॉजिटिव आयन है, जैसे ही इलेक्ट्रॉन इस पॉजिटिव आयन के पास आएगा तो उसका पोटेंशियल कैसा होगा, मैक्सिमम होगा, और जैसे ही इसे दूर जाएगा तो मिनिमम, फिर से आगे किसी पॉजिटिव आयन के पास जाएगा तो पोटेंशियल फिर से मैक्सिमम। तो अपना जो ए है और जो बी है ये क्या है, अपने पास एक पॉजिटिव आयन ही तो है, तो इन दोनों पॉजिटिव आयन के ऊपर जो वेव फंक्शन है वो क्या रहेगा, सेम ही रहेगा। अब अगर हम इसका प्रॉपरली अगर एक प्रॉपर सेंस में इसको बोलना चाहें तो ये बोल सकते हैं ब्लोच फंक्शन पीरियोडिक होता है, तो ए और माइनस बी के ऊपर जो दोनों वेव फंक्शन है वो क्या रहेंगे, सेम रहेंगे।
तो हम इन दोनों बाउंड्री कंडीशन को यहाँ पे लिख सकते हैं। ये आ जाएगा जो u1 है ये जीरो पे बराबर रहेगा किस पे, u2 के जीरो पे बराबर रहेगा। और साथ ही ये दोनों अगर इक्वल हैं तो इनका जो डेरिवेटिव आएगा वो जो डेरिवेटिव आएगा वो डेरिवेटिव भी क्या होगा, इक्वल होगा। आ, ये आ जाएगा curly d u one by curly x. और लैंग्वेज में काफ़ी टाइम हरियाणवी टच होता है क्योंकि मैं हरियाणा से हूँ, ठीक है, तो मैनेज कर लेना इस चीज़ को। ये आ जाएगा d u two by curly x और यहाँ पे भी एक्स कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अगर ये दोनों फंक्शन इक्वल हैं तो इनका जो डेरिवेटिव आएगा वो भी तो इक्वल होना चाहिए। तो फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन ये, सेकंड ये, थर्ड की बात करें तो थर्ड क्या हो जाएगी, you one ए पे क्या है, जब you one ए पे है और जो बी पे है वो क्या है, इक्वल है, क्योंकि पोटेंशियल कैसा है, पीरियोडिक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे जो you to है वो बराबर रहेगा बी के ऊपर, ठीक है। सेक-, थर्ड बाउंड्री कंडीशन ये, तो इनका डेरिवेटिव भी क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो इनका डेरिवेटिव क्या कैसे लिखेंगे हम, डी you one और डी एक्स, ठीक है, और x इक्वल टू जीरो बराबर रहेगा curly sorry d u two और डी एक्स और equal to x equal to minus b. ये आ जाएंगे अपने पास चारों बाउंड्री कंडीशन। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हमने ये जो बाउंड्री कंडीशन ली है इन बाउंड्री कंडीशन को किसके लिए सेटिस्फाई करवाएंगे, इक्वेशन नंबर एट और इक्वेशन नंबर नाइन के लिए सेटिस्फाई करवाएंगे। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा बाईपास लेंगे, जैसे ही हम इन बाउंड्री कंडीशन को यहाँ पे सेटिस्फाई करवाएंगे तो अपने पास एक फोर क्रॉस फोर का मैट्रिक्स आएगा, ठीक है। और फोर क्रॉस फोर का मैट्रिक्स जो आएगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ, जिसको सोल्व करना बड़ा डिफिकल्ट होता है, ठीक है। तो हम बाईपास यही लेंगे, हम ये मैट्रिक्स भी नहीं लेके चलेंगे, ठीक है, फोर क्रॉस फोर का, और हम डायरेक्ट उस फोर क्रॉस फोर का जो मैट्रिक्स है उसका सॉल्यूशन लेके चलेंगे, ठीक है। अगर एग्जाम में भी आता है तो आप एग्जाम में भी ऐसा कर सकते हैं, ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अपने पास कुछ इस टाइप का एक फोर क्रॉस फोर का मैट्रिक्स आएगा और इसको एग्जाम टाइम में सोल्व करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उस डिफिकल्टी को दूर करने के लिए अपने पास ये जो फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स आएगी इसका हम डायरेक्ट सॉल्यूशन लेके चलेंगे। इतना सा आपको इसमें याद करना पड़ेगा, और याद ना करना चाहो तो फिर क्या करना पड़ेगा अपने को, ये जो बाउंड्री कंडीशन है उसको you one और you to, जो इक्वेशन नंबर एट और इक्वेशन नंबर नाइन है इसके लिए सेटिस्फाई करवाना पड़ेगा। फिर अपने पास कुछ इक्वेशन आएंगी, उन, उन इक्वेशन के कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे, कंपेयर करने के बाद अपने पास क्या आएगा, फोर क्रॉस का, हाँ, फोर क्रॉस फोर का एक मैट्रिक्स आएगा, ठीक है। फिर उस मैट्रिक्स को सोल्व करेंगे, सोल्व करने के बाद बड़े पंगे की चीज़ है, ठीक है। एग्जाम में इतना नहीं हो पाएगा, आपसे क्या मेरे से भी नहीं होगा, जब मेरे एग्जाम में भी आया था तो मैंने यही तरीका यूज किया था, ठीक है। तो ये आ जाएगा अपने पास, उसका जो सॉल्यूशन है वो हम डायरेक्ट सॉल्यूशन लेके चलते हैं। ये जो फोर क्रॉस फोर का एक मैट्रिक्स है उसका डिटर्मिनेंट, हाँ, वो डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो लिया, और इसका सॉल्यूशन क्या आएगा जब हम इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा पी साइन अल्फा ए और ये alpha A plus cos alpha A equal to cos K A, ठीक है। ये सॉल्यूशन आएगा इसका। मैं यहाँ पे बता देता हूँ पी क्या है और ये सब चीज़ें क्या है। पी यहाँ पे अपने पास है स्ट्रेंथ पैरामीटर, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं P equal to strength parameter, strength parameter.
ठीक है। और ये जो स्ट्रेंथ पैरामीटर है इसका पोटेंशियल की हाइट से कुछ लेना, आ, लेना देना होता है। मतलब ये जो स्ट्रेंथ पैरामीटर है ये डिपेंड करता है पोटेंशियल की हाइट पे। अगर पोटेंशियल की हाइट ज़्यादा होगी तो स्ट्रेंथ पैरामीटर ज़्यादा होगा, अगर पोटेंशियल की हाइट कम होगी तो स्ट्रेंथ पैरामीटर कम होगा। और पी की जो अपने पास वैल्यू होती है, पी की वैल्यू आपको याद रखनी है, थोड़ा सा यहाँ पे याद रखने का डायरेक्ट सॉल्यूशन आपको याद ही रखना पड़ेगा। तो ये होती है अपने पास एम we not और ये आएगा B A divide by H cut square, ठीक है। ये पी की वैल्यू होती है। अब हम यहाँ पे दो केस लेके चलेंगे। केस लेके चलने से पहले एक बार बता देता हूँ केस में क्या लेके चलेंगे। केस में ये लेके चलेंगे, ये जो P है इस P को हम जीरो के इक्वल लेके चलेंगे फर्स्ट केस, और सेकंड केस में क्या होगा, इस P को हम इनफाइनाइट लेके चलेंगे। तो पहले हम P को जीरो लेके जो केस चल रहे हैं उसको सोल्व करते हैं। तो यहाँ पे इस इक्वेशन को हमने बोल दिया equation number ten. Equation number ten में जब P tends to zero रखेंगे तो क्या आ जाएगा अपने पास, ये हम देखते हैं, ये वाली कंप्लीट टर्म क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये आएगा कोस के, ये बचेगा cos alpha A equal to cos K A, इससे ये कैंसिल और, और, और ए से ए कैंसिल, ये आ जाएगा अपने पास अल्फा इक्वल टू के, ठीक है। और अल्फा की वैल्यू क्या थी, अल्फा की वैल्यू हमने स्टार्टिंग में ही निकाली थी, एक सेकंड में दिखा देता हूँ आपको अल्फा की वैल्यू कहाँ पे हमने, आ, ये रही अल्फा की वैल्यू, ये रही, ठीक है। ये अल्फा की वैल्यू अब हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो एक सेकेंड, अल्फा की वैल्यू हम यहाँ पे लिखते हैं, ये आ जाएगा alpha equal to root two M E by H cut square, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे ये वैल्यू पुट कर दूँ तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, हम्म, इसका स्क्वायर भी कर, हाँ, ये वैल्यू यहाँ पे पुट करके बोथ साइड स्क्वायर कर देते हैं तो ये क्या आएगा, K square equal to two M E by H cut square, ठीक है। और यहाँ से अपने को क्या देखने को मिल रहा है, एच कट कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है और एम भी कांस्टेंट है, तो ये आ जाएगा के स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ई के, या फिर मैं ये बोल सकता हूँ ई स्क्वायर, हाँ, जो ई है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है के स्क्वायर के, ठीक है। पहला रिजल्ट तो ये है। अब ये जो रिजल्ट है ये अपने को ये बता रहा है जो एनर्जी लेवल्स होंगे वो कंटिन्यूअस होंगे, ठीक है। अब जो दूसरा केस है, दूसरा केस मैं अगर p tends to infinity रखूं तो p tends to जब इन्फिनिटी रखूंगा कहाँ पे, उसी इक्वेशन नंबर टेन में, ये वाली जो इक्वेशन नंबर टेन है इसी के अंदर हम p tends to infinity रखेंगे, और जब इन्फिनिटी रखेंगे तो यहाँ पे अपने पास जो रिजल्ट आएगा ई आएगा, वो ई क्या आएगा, ई आ जाएगा यहाँ से N square pi square H cut square और टू एम ए स्क्वायर, ठीक है। ये आप वहाँ पे रख के और इसको सोल्व कर सकते हो, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। अब ये वाला जो रिजल्ट है ये अपने को बता रहा है कि जो एनर्जी लेवल है वो क्वांटाइज होंगे, यहाँ पे बता रहा था कंटिन्यूस होंगे, यहाँ पे बता ये रिजल्ट बता रहा है क्वांटाइज होंगे, ठीक है। तो अब इनको हम एक ग्राफ में भी प्लॉट कर देते हैं और यहाँ पे एक डायग्राम आपको बना के आना है, कहाँ पे, आ, ये जो फोर क्रॉस फोर का जो मैट्रिक्स हमने सोल्व किया था, यहाँ पे ये जो रिजल्ट लिखा है यहाँ पे हम एक डायग्राम बना के आएंगे कुछ इस टाइप का, ठीक है। कुछ इस टाइप का डायग्राम आपको यहाँ पे बनाना पड़ेगा, ठीक है।
अब ये जो इक्वेशन, इसको बोल दिया इक्वेशन नंबर 11 और इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर, आ, ये 12 हो जाएगी। अब इनका भी अगर मैं ग्राफ प्लॉट करूं तो पहले से प्लॉट कर रखा है मैंने, कुछ इस टाइप का एक डायग्राम और बनेगा, ठीक है। और ये जो जिस पे डॉटेड लाइन आप देख रहे हो, ये वाला, आ, ये वाला जो रीजन, ये रीजन और ये रीजन, ये रीजन अपने को ये बता रहा है जो एनर्जी है वो क्या होगी, कंटिन्यूस होगी, ठीक है। और ये जो स्टेट लाइन है, स्टेट लाइन यहाँ पे रिप्रेजेंट करके बता रहे हैं जो एनर्जी है शार्प एनर्जी लेवल होंगे। और अगर पार्टिकल बाउंड है, ठीक है, तो एनर्जी क्वांटाइज होगी, अगर पार्टिकल बाउंड नहीं है तो एनर्जी क्वांटाइज नहीं होगी, ठीक है। तो इतना सब आपको, और यहीं से अपने पास का जो कंसेप्ट हमने बताया था, जो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड की जो फॉर्मेशन आती होती है, वो कंसेप्ट यहीं से निकलता है, ठीक है। तो ये था Kronig Penney model. I hope आपको ये टॉपिक समझ आया हो। अगर कोई चीज़ समझ ना आई हो तो आप कमेंट करके, मैसेज करके या फिर कॉल करके भी पूछ सकते हैं। Thank you.